दोस्तों आपका स्वागत है gadget bridge hindi में। मेरा नाम है सुलभ और इंडिया के अंदर काफ़ी सारे वायरलेस ईयरबड्स आ गए हैं, वायरलेस हेडफोन्स आ गए हैं। इंडिया के अंदर ब्लूटूथ फोर, ब्लूटूथ फाइव पे ये काम करते हैं। जो लेटेस्ट आया है वो है Blaupunkt का true wireless B T W pro. हमारे पास इसका बॉक्स आ गया है, इसकी first look है ये। मैं आपको दिखाऊंगा इस बॉक्स में आपको क्या क्या मिलता है और साथ ही बात करेंगे इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस भी, प्राइस वीडियो के एंड में। तो आइए चलिए देखते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप अपने सामने देखते हो, ये है Blaupunkt के true wireless B T W headphones. Blaupunkt एक ऐसी कंपनी है जो पहले कार्स के लिए ऑडियो सिस्टम बनाती थी, पर अब वो टीवीज, साउंड बार्स और अब ये वायरलेस हेडफोन्स भी बना रहे हैं। थोड़ी सी स्पेसिफिकेशन यहाँ पर दी हुई हैं, जैसे डुअल माइक्रोफोन्स हैं, I P X seven waterproof है ये, गूगल Siri Assistant भी है और ब्लूटूथ वर्जन फाइव पे ये काम करते हैं। प्राइस जो यहाँ पर दिया हुआ है मैं रिवील करूंगा वीडियो के एंड में, तो हमारे साथ बने रहिए तब तक। आइए इसको खोलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ इसके इनबॉक्स कंटेंट्स। तो दोस्तों खुल गया है Blaupunkt का डब्बा। इसके अंदर हमारे को सबसे पहले देखने को मिल रहा है इसका चार्जिंग केस, जिसके अंदर ये हेडफोन्स आएंगे। इसको मैं साइड पे रख रहा हूँ। निकालते हैं इन हेडफोन्स को। तो आ गए दोनों बाहर, मैं इनको साइड पे रख देता हूँ और देखते हैं आगे हमारे को क्या मिल रहा है। यहाँ पर है इसकी एक चार्जिंग केबल भी, micro U S B to U S B charging cable है। थोड़े से एडिशनल टिप्स भी दिए हुए हैं हमारे को यहाँ पर। साथ ही में मिल रहा है इसकी क्विक स्टार्ट गाइड है और ये थोड़े से स्टिकर्स और एक और इंस्ट्रक्शन मैनुअल यहाँ पर दी हुई है। तो देखा जाए ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं Blaupunkt के इन वायरलेस ईयर प्लग्स के डब्बे में। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं और इसकी थोड़ी सी परफॉर्मेंस देखते हैं। साथ ही में मैं आपको बताऊंगा इसकी बाकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस भी। तो ये कुछ ऐसे इसके अंदर घुस जाते हैं, जो इसका चार्जिंग केस है इसके अंदर घुस जाते हैं। अगर एप्पल से तुलना की जाए तो थोड़ा सा बड़ा इसका केस है, पर हाँ दिखने में थोड़े से सिमिलर हैं। पर हाँ फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन है, वो थोड़े राउंडेड शेप के हैं। यहाँ पर कंटूर्स और एजेस देखने को मिल रही हैं जो काफ़ी मेरे को अच्छे लग रहे हैं at the moment. Silver colour में बने हुए हैं। ब्लैक कलर का इसका बॉक्स है, चार्जिंग बॉक्स ये जो है ब्लैक कलर का है। यहाँ पर क्योंकि मैग्नेटिक है, हल्का सा छोड़ेंगे तो अंदर इन प्लेस ऑटोमेटिकली आ जाते हैं दोनों के दोनों, एंड आराम से ये केस बंद हो जाता है। नीचे देखा जाए तो यहाँ पर इसका चार्जिंग पोर्ट है, यू एस बी का, जो माइक्रो यू एस बी का पोर्ट है वो यहाँ पर नीचे दिया गया है। तो ओवरऑल हल्का है, लाइट है इन the box.
आराम से आप इसको कहीं पे भी कैरी कर सकते हैं, खुल बंद आराम से रहा है। हल्का सा फ्लिम्जी लग रहा है मेरे को इसका बैक। I think अगर इसके ऊपर हल्का सा ज़्यादा जोर डालूंगा तो टूट सकता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं Blaupunkt के इन wireless earbuds B T W Pro के टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की। तो जो ये B T W Pro हैं ये आपको मिलते हैं Qualcomm aptX के साथ, मतलब H D audio resolution मिलेगा आपको इनके अंदर। साथ ही में ये I P X seven rated हैं, इसका मतलब ये है कि वाटरप्रूफ हैं ये हेडफोन्स, ये गीले नहीं होंगे, स्वेट प्रूफ हैं। अगर ये पानी में गिर भी जाते हैं तो ये ठीक रहेंगे। साथ ही में Google Assistant और Siri का सपोर्ट है इन हेडफोन्स के अंदर। इसे आप search कर सकते हैं, म्यूजिक को प्लेबैक कर सकते हैं और ये मैसेजेस भी रीड कर सकता है आपके लिए। Blaupunkt इन हेडफोन्स पे फेदर टच बटन्स भी देता है, जिससे आप काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हैं, प्ले, पॉज और कॉल्स को रिसीव भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, थोड़ी और टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की बात करते हैं। तो ये वर्क करता है ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ओ वर्जन पे। सात सौ चालीस एम ए एच की बैटरी मिलती है आपको इनके अंदर और पर earbuds seventy M A H की बैटरी लगाई है Blaupunkt ने इनके अंदर। तो मतलब सेवेंटी प्लस सेवेंटी और जो चार्जिंग केस है उसमें seven hundred forty M A H की बैटरी है। तो टोटल आवर्स ऑफ जो म्यूजिक प्लेबैक आपको मिलता है वह थर्टी सिक्स आवर्स का, टेन डेज का स्टैंड बाय टाइम है बैटरी का। अब प्राइस की बात कर ली जाए तो ये अवेलेबल है छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के। सात हज़ार के ये हेडफोन्स हैं, दिखने में अच्छे हैं, नया डिज़ाइन है, तो प्राइस समवॉट जस्टिफाइड है। बट हाँ, इसका फुल रिव्यू हम लेकर आएंगे gadget bridge डॉट कॉम पे, तो वहां पर जाके आप इसका फुल रिव्यू पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो हमारे को नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही में दबाइए वो सब्सक्राइब का बटन और उसके बाद दबाइए वो बेल आइकन। ये है Blaupunkt के नए वायरलेस हेडफोन्स। ये अगर आपको अच्छे लगे हो तो नीचे हमारे को कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही में इस वीडियो को थम्स अप देना ना भूलिएगा। मेरा नाम है सुलभ, आप देख रहे हैं gadget bridge hindi. मैं आपसे मिलूंगा अगली बारी।